Hello everyone, welcome to IFS। तो भाई आज हमारी इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे हमारी अगली नेम रिएक्शन जो कि है MICHAEL ADDITION. अब ये क्या होती है, किस तरीके के कंपाउंड्स में ये होती है, ये हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं। तो हमारे पास एक स्पेशल तरीके के कंपाउंड होते हैं। क्या होता है भाई, देखो, एक कार्बोनिल ग्रुप होता है, उससे नेक्स्ट दो कार्बन के बीच में होता है एक पाई बॉन्ड। इस तरीके के कंपाउंड्स को हम लोग बोलते हैं अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स। अब अगर इस कंपाउंड की हम लोग बात करें तो ऑक्सीजन पर ये नेगेटिव चार्ज जा सकता है इस तरीके से, यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। उस पॉजिटिव चार्ज को ये पाई बॉन्ड स्टेबलाइज कर सकता है इस तरीके से, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा यहाँ पर। दो कार्बन एटम्स यहाँ पर काफी इलेक्ट्रोफिलिक होते हैं, ठीक है। वहां पर आगे क्या हो सकता है, देखो, अगर हम लोग इस मॉलिक्यूल की रिएक्शन करवाएं एक न्यूक्लियोफाइल के साथ तो वो दोनों ही जगह पर अटैक कर सकता है। कार्बोनिल वाले कार्बन पर कर दे और बीटा वाले कार्बन पर कर दे, तो इस तरीके से ये दो प्रोडक्ट बनाएगा। अगर अटैक यहां पर हो रहा है तो क्या होगा, देखो, अगर यहां पर अटैक हुआ है तो यहां पर आके जुड़ेगा न्यूक्लियोफाइल, यहीं पर एक मिथाइल भी था, यहां पर बन जाएगा ओ नेगेटिव। अगर मैं आपको बताऊं कि अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड में नंबरिंग कैसे होती है, वो ऐसे होती है, ऑक्सीजन से शुरू वन टू थ्री फोर, यहां पर न्यूक्लियोफाइल के साथ में कोई प्रोटॉन होगा या फिर कोई पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज होगी, वो मान लो कि यहां पर ऐसे ऐड हो जाएगी, कोई मेटल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहां पर पहले और दूसरे एटम के ऊपर एडिशन हुई है, इसको हम लोग वन टू एडिशन बोलते हैं या फिर डायरेक्ट एडिशन भी बोल देते हैं। डायरेक्ट पहले दूसरे कार्बन पर ये हो गई। साथ में कुछ न्यूक्लियोफाइल्स ना यहां पर भी अटैक कर सकते हैं, इस तरीके से फिर ये रिएक्शन होगी। वहां पर क्या प्रोडक्ट बनेगा, देखो, न्यूक्लियोफाइल आके जुड़ा है लास्ट वाले कार्बन से, ये पाई बॉन्ड चला गया है टू और थ्री के बीच में, और यहां पर बना है ओ नेगेटिव, और इसके साथ में कोई मेटल होगा, पॉजिटिव चार्ज किसी पे भी होगा, वो वहां जुड़ जाएगा। तो यहां पर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो एडिशन कहां हुआ, पहले एटम पे और चौथे एटम पे। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको ना हम लोग वन फोर एडिशन भी बोलते हैं और MICHAEL ADDITION भी बोलते हैं।
तो ये होती है MICHAEL ADDITION. अब हमें देखना क्या है भाई, किस केस में हम लोग डायरेक्टली वन टू पर एडिशन करवाएं, किस केस में वन फोर पर एडिशन कराएं। तो यहां पर हमारे पास एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो होता है वो होता है hard soft acid base concept. क्या है, कोई हार्ड न्यूक्लियोफाइल अगर है तो वो हार्ड इलेक्ट्रोफिलिक साइट पर अटैक करता है, कोई सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल अगर है तो वो सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक साइट पर अटैक करता है। ये भी हम लोग समझ लेते हैं। देखो हार्ड सॉफ्ट का मतलब पता है क्या होता है? हार्ड का सिंपल सा मतलब होता है high charge density, high charge density. Soft का मतलब क्या होगा? Low charge density. यहां पर एक चीज बताओ, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड हमारे पास, ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन जाने से चार्ज तो दोनों ही कार्बन पर पॉजिटिव आता था। हार्ड कौन सा होगा? जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। तो यहां पर इस कार्बन पर एक जो एडिशनल इफेक्ट लग रहा है वो लग रहा है ऑक्सीजन का माइनस आई। एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है ये कार्बन, इसलिए ये हो जाएगा hard electrophilic centre. Positive charge density बहुत ज्यादा है यहां पर, और ये वाला कार्बन कंपैरेटिवली सॉफ्ट हो जाएगा, तो इसको हम लोग बोल देंगे सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। ठीक है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कार्बोनिल में सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल और हार्ड इलेक्ट्रोफाइल कहां पर पोजीशन है ये हमें समझ में आ गई। अब जो न्यूक्लियोफाइल आने वाला है उसको भी हम लोग समझ सकते हैं कि उसको कब हार्ड बोलेंगे कब सॉफ्ट बोलेंगे। तो देखो सिंपल सा तरीका तो यही है, उसको हार्ड न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे अगर उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज डेंसिटी ज्यादा है, उसको सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे अगर उसके पास नेगेटिव चार्ज डेंसिटी कम है। तो यहां पर मैं आपको दो रिएजेंट्स के बारे में बताता हूं। दो रिएजेंट्स है जो बहुत कॉमनली यूज होते हैं केमिस्ट्री में। पहला है गिलमन्स रिएजेंट, दूसरा है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो यहां पर इन दोनों का मतलब समझो। गिलमन्स रिएजेंट होता है C H three two C U L I. Nucleophile ये क्या देगा? कार्बन का और कॉपर का बॉन्ड है, मेटल है, इलेक्ट्रोपोजिटिव है, इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो यहां से C H three negative nucleophile बाहर निकलेगा। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है? C H three M G B R. Carbon और मेटल का बॉन्ड है, कार्बन की तरफ ही टूटेगा, कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये भी सी एच थ्री नेगेटिव न्यूक्लियोफाइल ही देगा। यहां पर देखने वाली बात क्या है, मेन बात क्या है, गिलमन रिएजेंट जो मिथाइल न्यूक्लियोफाइल देता है वो एक सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो न्यूक्लियोफाइल देता है वो एक हार्ड न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है। रीजन क्या है? रीजन वही है चार्ज डेंसिटी वाला। यहां पर अगर आप लोग समझोगे कि अगर कार्बन का और मैग्नीशियम का बॉन्ड है, मैग्नीशियम क्या है? सेकंड ग्रुप का एलिमेंट है, ये बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है कंपैरेटिवली। यहां कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी। अगर हम लोग कंपेयर करें ऊपर वाले रिएजेंट से, तो यहां पर कार्बन कॉपर का बॉन्ड था। कॉपर क्या है? थ्री डी सीरीज का मेटल है, थ्री डी सीरीज का ट्रांजिशन मेटल है, तो ये उतना इलेक्ट्रोपॉजिटिव नहीं होता जितना मैग्नीशियम है, इसलिए यहां पर कार्बन के ऊपर comparatively lower negative charge density होगी, यहां पर हायर नेगेटिव चार्ज डेंसिटी होगी। इसी वजह से क्या हो रहा है, है न्यूक्लियोफाइल दोनों ही केसेस में मिथाइल नेगेटिव, लेकिन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के केस में हार्ड की तरह काम करेगा, गिलमन में सॉफ्ट की तरह काम करेगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम लोग डायरेक्ट रिएक्शन करवाएंगे इसकी। देखो, मान लो कि हमारे पास इस तरीके का कंपाउंड दिया हुआ है, जो हमने पहले दिया था वही ले लेते हैं। मान लो कि ये है हमारे पास, एक केस में हमने इसकी रिएक्शन करवाई है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ C H three M G B R. बाद में आप लोग समझ लो कि देन हाइड्रोलिसिस मैंने लिख दिया, ठीक है, हाइड्रोलिसिस यहां पर लिख लो। तो क्या होगा देखो, ये सी एच थ्री नेगेटिव जो है ये हार्ड न्यूक्लियोफाइल है, हार्ड इलेक्ट्रोफिलिक साइट पे अटैक करेगा। हार्ड कौन सी थी? ये वाली थी, तो यहां पर इसका अटैक होगा, ये बॉन्ड ऐसे ब्रेक होगा। बाद में क्या होता है भाई इसमें देखो, यहां पर बना ओ नेगेटिव, यहां पर बना सी एच थ्री, यहां पर ये पाई बॉन्ड ऐसा ही रहा। यहां से M G B R positive निकला होगा, वो ऑक्सीजन से चिपक जाएगा। अगले स्टेप में हमने हाइड्रोलिसिस दे रखा है, तो क्या होगा, M G B R O H बाहर निकल जाएगा और इसका ओ एच बन जाएगा। तो इस तरीके का कंपाउंड हमारे पास बन गया। यहां पर क्या हुआ है, one two three four, one two पर एडिशन हुई है, तो ये एक डायरेक्ट एडिशन का प्रोडक्ट हमारे पास बना। अगला केस इमेजिन करो, मैंने क्या किया, सेम मॉलिक्यूल की रिएक्शन मैंने कराई गिलमन रिएजेंट के साथ, C H three two C U L I के साथ। न्यूक्लियोफाइल अभी भी सी एच थ्री नेगेटिव है, लेकिन ये एक सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। अगर सॉफ्ट की तरह काम करेगा तो ये कहां पर अटैक करेगा, यहां पर अटैक करेगा, क्योंकि ये वाला जो कार्बन था ये कंपैरेटिवली सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक साइट पे था। ये इलेक्ट्रॉन यहां ऑक्सीजन की तरफ बॉन्ड ऐसे टूट गया।
क्या बनेगा देखो, ओ नेगेटिव, यहाँ पर डबल बॉन्ड, इस पोजीशन पर आके लगा है सी एच थ्री न्यूक्लियोफाइल, ये बन गया। हमारे पास क्या हो जाएगा, C U C H three L I positive, ये इसके साथ में एक आयोनिक बॉन्ड बना देगा। हाइड्रोलिसिस है, उसके बाद क्या होगा, C U C H three L I O H, ये बाहर हो जाएगा और ओ एच बन जाएगा यहाँ पर सिंपली, ये प्रोडक्ट हमारे पास बन जाएगा। यहाँ पर हमारा सी एच थ्री लगा हुआ है। तो अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो पहले और चौथे कार्बन एटम के ऊपर सब्स्टिट्यूएंट लगे हैं। पहला कहाँ लगा है, हाइड्रोजन लगा है पहला ऑक्सीजन पर, ये वन था, टू थ्री फोर, फोर्थ पे लगा है सी एच थ्री। इसलिए ये क्या है भाई, ये वन फोर एडिशन का प्रोडक्ट है, या फिर बोल लो कि MICHAEL ADDITION का प्रोडक्ट है। ठीक है, यहां पर एक और इंपॉर्टेंट बात, ज्यादातर केसेस में हमको क्या करना होता है, ये इनोल फॉर्म बन गई, इसको टोटोमेरिज्म करवा दो, इस तरीके से इसका टोटोमेरिज्म करवा दो और कीटो फॉर्म बना दो। ठीक है, ये बन जाएगा इसका फाइनल प्रोडक्ट। अब अगर आप लोग डायरेक्टली ये स्ट्रक्चर देखोगे ना तो आपको क्या लग सकता है, वन टू थ्री फोर, तो हमें तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ इन दोनों पर एडिशन हुई है थ्री फोर, तो ये थ्री फोर एडिशन क्या है, थ्री फोर एडिशन ये क्यों नहीं है, तो देखो बाद में टोटोमेरिज्म हो गया, जो भी हो गया उससे फर्क नहीं पड़ता। रिएजेंट के साथ में जब रिएक्शन हुई तो वन फोर पर ही एडिशन हुई थी, तो MICHAEL ADDITION जो है वो वन फोर एडिशन ही है, प्रोडक्ट में भले ही आपको थ्री फोर एडिशन लग रही हो, तो इसमें हमको कंफ्यूज नहीं होना है। आगे हम लोग क्या करते हैं भाई, कुछ एग्जाम्पल्स ट्राई कर लेते हैं, बहुत सिंपल है, जितना हमने पढ़ा है हार्ड सॉफ्ट के बारे में उतना ही हमें दिमाग लगाना है, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अगला देखो क्या है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड हमने ले लिया। पहले केस में OH नेगेटिव के साथ में रिएक्शन हो रही है, दूसरे में SH नेगेटिव के साथ। तो यहां पर हम क्या जानना चाह रहे हैं कि दोनों में से देखो हार्ड न्यूक्लियोफाइल कौन सा है और सॉफ्ट कौन सा है, किस चीज पे डिपेंड करेगा भाई, चार्ज डेंसिटी पे। ऑक्सीजन का साइज छोटा है, सल्फर का साइज बड़ा है, यहां पर नेगेटिव चार्ज फैला हुआ है, यहां पर नेगेटिव चार्ज एक पोजीशन के ऊपर कॉन्ट्रैक्टेड है। डेंसिटी कहां ज्यादा, जहां ज्यादा से ज्यादा चार्ज कम से कम वॉल्यूम के अंदर पैक करके रखा गया है। तो ये एक हार्ड न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, ये कंपैरेटिवली सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। और अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड के अंदर हमें पता ही है ये क्या पोजीशन होती है हार्ड इलेक्ट्रोफाइल की, ये होती है सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल की। तो हार्ड का अटैक हार्ड पे होता है, सॉफ्ट का अटैक सॉफ्ट पे होता है। क्या प्रोडक्ट बनेंगे मैं यहाँ पर डायरेक्टली बना रहा हूँ, ठीक है। एस एच अटैक करेगा सॉफ्ट साइड पे तो ये प्रोडक्ट बनेगा।
ठीक है जी। बाद में अगर आप लोग चाहो तो पहले यहाँ पर बॉन्ड बनाओ, कीटोइनोल टोटोमेरिज्म दिखा दो, लेकिन प्रोडक्ट तो आपका यही बनने वाला है। ओ एच नेगेटिव क्या है, हार्ड न्यूक्लियोफाइल है, डायरेक्टली यहाँ पर अटैक करेगा, क्या बनेगा भाई, ओ एच, यहाँ पर ये ओ एच लगेगा, डायरेक्ट एडिशन ये देगा। अब यहाँ पर देखो आगे क्या होगा, एक कार्बन पर दो दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप रिमूव हो जाएगा, वापिस से वही बन जाएगा, रिवर्सिबल हो जाएगी रिएक्शन डायरेक्ट एडिशन वाली। तो यहाँ पर भी फाइनल प्रोडक्ट जो बनेगा वो सॉफ्ट से ही बनेगा। रीजन समझे यहाँ पर क्या हो रहा है, डायरेक्ट एडिशन हुआ, OH नेगेटिव यहाँ पर आके लगा, ये O नेगेटिव बन गया, हमने बाद में इसका प्रोटोनेशन दिखा दिया, ये बन गया। यहाँ से वाटर रिमूव हो जाएगा क्योंकि सेम कार्बन के ऊपर दो दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप नहीं हुआ करते, इसलिए ये वापस से हमारा रिएक्टेंट ही बन जाएगा। तो क्योंकि ये रिएक्शन रिवर्सिबल हो गई, इसलिए इस केस में भी मेन प्रोडक्ट कौन सा बनेगा, जब यहाँ पर अटैक होगा। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से हम लोग दिखा सकते हैं। ये हमारे पास क्या हो गई भाई, ये वन फोर एडिशन हुई, ऐसे प्रोडक्ट बनेगा। बाद में क्या होगा भाई, कीटोइनोल टोटोमेरिज्म यहाँ पर हो जाएगा। तो इस केस में भी यही प्रोडक्ट है जो मेन बनेगा। न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर हार्ड है लेकिन रिएक्शन रिवर्सिबल हो गई, वही प्रोडक्ट यहाँ पर बन गया, इसलिए यहाँ पर भी सॉफ्ट के साथ में मेजर प्रोडक्ट बनेगा। आगे देखते हैं भाई, आगे क्या क्वेश्चन है हमारे पास। देखो अगर ये खुला हुआ अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड होता, अगर कुछ ऐसा हो जाए, मान लो कि यहाँ पर मैंने ओ एम ई ले लिया, तब ये रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं होगी, तब इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तब हो सकता है कि ये भी प्रोडक्ट दे रखा हो, एक जगह ओ एच एक जगह ओ एम ई, लेकिन इस केस में यही प्रोडक्ट है जो बनता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, करो भाई इसको जल्दी से अटेम्प्ट करो और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखो, उसके बाद में आपको मैं तो बताने ही वाला हूं। सबसे पहली बात तो यहाँ पर दो मिथाइल आने चाहिए, है ना, गिलमन्स रिएजेंट है ये। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है, सिंपली सी एच थ्री नेगेटिव जो है वो सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है, और अगर हम लोग इस अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड को देखें तो सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक साइट यही है। ठीक है, कहाँ अटैक होना चाहिए बताओ, सॉफ्ट पे या फिर हार्ड पे? सॉफ्ट पे अटैक होगा तो देखो कौन से ऑप्शन में यहां पर अटैक हुआ है, फोर्थ पे होता है अटैक, वन टू थ्री फोर। यहां पर देखो डबल बॉन्ड तो डेफिनेटली गायब होना है यहां से, इसमें इन्होंने थर्ड पर अटैक कर दिया, ये भी गलत, ये हो जाएगा सही आंसर।
ठीक है, ये है MICHAEL ADDITION का प्रोडक्ट। तो इस तरीके से हम लोग स्टडी करते हैं MICHAEL ADDITION की। MICHAEL ADDITION बेसिकली वन फोर एडिशन है। वन फोर और वन टू रिएक्शन काफ़ी कंफ्यूजिंग हो सकती हैं, लेकिन अगर हमें अच्छे से आता है हार्ड और सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल वाला कॉन्सेप्ट तो हम लोग आसानी से कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you very much for watching and bye bye.